आयोध्या में 22 जनवरी को होने वाले राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा कारिक्रम की तयारियां अंतिम चरण में है सुरक्षा व्यवस्था पुखता कर ली गई है अब देश भर में राम भक्तों को बस उस पल का इंतिजार है जब राम मंदिर में राम लला की प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी और भगवान राम के दर्शन हो सकेंगे इस से पहले गुरुवार 18 जनवरी को गर्भुग्रह में प्रतिमा को इस्थापित किया जा चुका है मंदर के गर्भुग्रह में विराजमान राम लला की पहली तस्वीर सामने आई है गर्भुग्रह सेज रामलला की तस्वीर सामने आई है उसमें राममंदिर में जुटे कर्मियों को हाथ जोड़कर प्रार्थना करते भी देखा जा सकता है इस प्रतिमा को करनातो के प्रस्ध्य मूर्तिकार आरुन यूगिराज ने क्रश्न शिला में सयार किया है और उन वो मूर्तिकार जिनकी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी भी सराहना कर चुके है बुद्वार आपको क्रेन की मदद से रामलला की मूर्ति को राममंदित परिसर के अंदर लाया गया था इसकी कुछ तस्वीरे भी सामने आए थी रामलला की प्राण प्रतिश्चा से पहले उनका आसन भी तैयार किया गया है आपको रामलला की ये तस्वीर कैसी लगी हमें कमेंच करके अपनी राय जरूर बताए ऐसी ही और खबरों से हमेशा अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेर करना ना भूले